आज मैं top 3 screen recorder के बारे में बात करने वाला हूँ फ्रेंड। तो पहली एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। तो पहली एप्लीकेशन का नाम है screen recorder. देख सकते हैं ये एप्लीकेशन कुछ इस तरह दिख रहा है। तो यहाँ पे मैं बताता हूँ इसके ऑप्शन के बारे में। तो इस एप्लीकेशन में friends आपको एडिट वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है। यहीं से आप वीडियो को एडिट भी कर सकते हैं और ट्रिम भी कर सकते हैं, वीडियो को काट भी सकते हैं। उसी तरह आपको यहाँ वॉइस चेंजर का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहीं से वॉइस को चेंज भी कर सकते हैं, डायरेक्टली म्यूजिक भी लगा सकते हैं। उसके बाद वीडियो को मर्ज भी कर सकते हैं, कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं और वीडियो टू गिफ्ट यानी कि वीडियो का आप गिफ्ट में कन्वर्ट भी कर सकते हैं, वीडियो को रोटेट भी कर सकते हैं और पिक्चर एडिटिंग का भी ऑप्शन दिया गया है, पिक्चर को एडिटिंग भी कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन बिल्कुल नया है friends. उसके बाद मैं सेटिंग में जाता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको बोल रहा है कि रेजुलेशन आपको स्क्रीन का कितना रखना है। यहाँ टेन एटी पी तक मैक्सिमम दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको वीडियो का क्वालिटी कितना रखना है तो यहाँ से आप अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। मैं तो ऑटो ही करके छोड़ देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे एफ ई एस है कि आपको एफ ई एस कितना रखना है, कि मैं थर्टी रखता हूँ तो आप भी थर्टी रखें इसको, या आप अपने अनुसार अपने मोबाइल के कैपेसिटी के अनुसार इसे रख सकते हैं, आपको जितना भी रखना हो। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कि आपको पोर्ट्रेट में record करना है या लैंडस्केप में record करना है, तो मैं तो ऑटो ही करके इसे छोड़ देता हूँ। उसके बाद देख सकते हैं friends यहाँ पे रिकॉर्डिंग मोड का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं आपको, स्टैंडर्ड और बेसिक का। तो स्टैंडर्ड में तो आपका सिंपल नॉर्मल record होगा और कुछ ऐसे वीडियो होते हैं जो record नहीं होते, जैसे पर्सनल चीज़ें होती है, पासवर्ड वगैरह की, तो वो रिकॉर्डिंग नहीं होती, तो उसे record करने के लिए आपको बेसिक में करके record करना पड़ेगा, तभी वो record होगा। उसके बाद ऑडियो रिकॉर्डिंग का है। उसके बाद देख सकते हैं रियल टाइम वॉइस चेंजर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, कम डाउन का भी ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे नो वाटर मार्क है, आपके वीडियो में वाटर मार्क बिल्कुल भी नहीं आएगी रिकॉर्डिंग करने के दौरान। और ये ऑप्शन बहुत ही बढ़िया है friends, यदि आप अपने फ़ोन को शेक कर देते हैं, हिला देंगे तो आपका रिकॉर्डिंग डायरेक्टली स्टॉप हो जाएगा यदि आप इसे ऑन कर देते हैं तो। तो इस एप्लीकेशन को friends आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। चलिए तो फिर बढ़ते हैं अगली एप्लीकेशन की ओर। अगली एप्लीकेशन की बात करें तो अगली एप्लीकेशन का नाम है friends screen recorder. तो ये ओपन हो गया। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, एडिट वीडियो का, एडिट फोटो का, मर्ज वीडियो और फोटो का। उसके बाद मैं यहाँ सेटिंग में जाता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको उसी तरह ऑप्शन मिल जाता है, रेजुलेशन कितना रखना है, क्वालिटी कितना रखना है, फेस कितना रखना है, वीडियो को लैंडस्केप में शूट करना है या पोर्ट्रेट में शूट करना है, ऑडियो record का ऑप्शन मिल जाता है, सेव लोकेशन का ऑप्शन मिल जाता है, कम डाउन का मिल जाता है। उसके बाद पॉपअप विंडोज का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद ये ऑप्शन बहुत ही बढ़िया है friends, ये जो अभी दिख रहा है ये ऑप्शन यदि आप इनेबल कर देंगे तो ये हाइड हो जाएगा रिकॉर्डिंग के दौरान आपका। तो इसे ये ऑप्शन बहुत ही बढ़िया है इसमें, इसे ऑन, मैं तो इसे ऑन करके ही record करता हूँ ताकि ये दिखे ना, ये हाइड हो जाए। उसके बाद ये ऑप्शन बहुत ही बढ़िया है friends, keep recording when screen is off, यानी कि आपका स्क्रीन यदि ऑफ भी रहेगा तो भी आपका रिकॉर्डिंग होते ही रहेगा। उसके बाद स्क्रीनशॉट का भी आपको इसमें ऑप्शन मिल जाता है, ब्रश का भी ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है।
तो इस एप्लीकेशन को भी आप ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन भी बहुत ही बढ़िया है और इस एप्लीकेशन में भी आपका रिकॉर्डिंग फुल एचडी में होगा। तो चलिए बढ़ते हैं फिर अगली एप्लीकेशन की ओर। तो अगली एप्लीकेशन की बात करें तो फ्रेंड्स अगली एप्लीकेशन का नाम है एक्स रिकॉर्डर। तो इस एप्लीकेशन में देख सकते हैं आपको उसी तरह ऑप्शन मिल रहे हैं, एडिट वीडियो, एडिट फोटो का, मर्ज करने का, कॉम्प्रेस करने का, फाइल को ट्रांसफ़र करने का। उसके बाद मैं सेटिंग वाले ऑप्शन में जाता हूं तो देख सकते हैं उसी तरह सारे ऑप्शन खुल रहे हैं, रेजुलेशन का, क्वालिटी का, एफपीएस का, रिकॉर्ड ऑडियो का, सेव लोकेशन का। तो देख सकते हैं सारे ऑप्शन उसी तरह है फ्रेंड्स। तो मैं जो अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ फ्रेंड्स वो इसी एप्लीकेशन से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, एक्स रिकॉर्डर से। तो आप देख सकते हैं ऑडियो और वीडियो का क्वालिटी कितना सुंदर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सेवन ट्वेंटी पी पे ही रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं, और यहाँ पे क्वालिटी जो है वो ऑटो करके रिकॉर्ड कर रहा हूँ और एफ पी एस जो है वो थर्टी में सेट करके मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं मेरी जो वीडियो की क्वालिटी है और ऑडियो की क्वालिटी वो आप सुन ही रहे हैं, आप देख ही रहे हैं कि कितना सुंदर रिकॉर्डिंग हो रहा है इसमें। तो सारे एप्लीकेशनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्रेंड्स। और इन एप्लीकेशनों से रिलेटेड यदि आपका कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर एक अन्य वीडियो के साथ। सो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।